जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। यात्रियों की सेवा में railway लगातार vande bharat express train track पर उतार रहा है और यात्रियों ने vande bharat एक्सप्रेस को काफ़ी पसंद भी किया है। इस बार railway एक साथ तीन vande bharat लॉन्च करने की तैयारी में railway बोर्ड ने इसकी मंजूरी भी दे दी है। देश के अलग अलग राज्यों में इनका संचालन किया जाएगा। बताया जा रहा है कि इस वर्ष सभी ट्रैकों पर कम से कम एक vande bharat एक्सप्रेस चलाने का टारगेट है। इन सभी vande bharat एक्सप्रेस के चलने से यात्रियों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। किस किस रूट पर चलेगी vande bharat, आपको इस वीडियो में सभी जानकारी दी जाएगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को डिटेल में। इनमें से पहली vande bharat एक्सप्रेस गुवाहाटी से अगरतला के बीच चलेगी। इस vande bharat एक्सप्रेस को चलाने का प्रस्ताव काफ़ी दिनों से railway बोर्ड के पास अटका हुआ था। एक लंबे इंतजार के बाद railway बोर्ड ने इसकी मंजूरी दी है और अब इस रूट पर vande bharat चलने वाली है। एक्चुअली में धर्मनगर से अगरतला के बीच अभी भी इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चल रहा है और railway अधिकारियों का कहना है कि जुलाई के अंत तक इसे पूरा कर लिया जाएगा। यह जानकारी railway अधिकारियों ने दी। उसके बाद इस रूट पर vande bharat एक्सप्रेस चलेगी। गुवाहाटी से अगरतला की दूरी पाँच सौ साठ किलोमीटर है। इस रूट पर चल रही बाकी ट्रेनें बारह से पंद्रह घंटे का समय लेती हैं। वहीं हमारी vande bharat एक्सप्रेस सात से आठ घंटे में इस सफ़र को पूरा करेगी। बात करें इस रूट के बारे में तो यह ट्रेन गुवाहाटी से निकलने के बाद न्यू करीमनगरगंज जंक्शन, धर्मनगर, अम्बासा होते हुए अगरतला पहुंचेगी। सप्ताह में छः दिन ट्रेन का संचालन होगा और एक दिन मेंटेनेंस के लिए रेस्ट दिया जाएगा। इस रूट पर आठ कोच की मिनी vande bharat एक्सप्रेस का संचालन किया जाएगा और इसे नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर railway यानी एन एफ आर railway द्वारा संचालित किया जाएगा। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं दूसरी vande bharat एक्सप्रेस के बारे में, जो चलेगी हावड़ा से भागलपुर। बिहार को पश्चिम बंगाल की राजधानी से जोड़ने वाला यह एक महत्वपूर्ण रूट है। रोजाना काफ़ी संख्या में यात्री इस रूट पर यात्रा करते हैं। लगभग सभी ट्रेनें इस रूट पर फुल चलती हैं। ऐसे में vande bharat एक्सप्रेस चलने से यात्रियों को काफ़ी राहत मिलेगी और उनका समय भी बचेगा। हावड़ा से भागलपुर की दूरी लगभग चार सौ किलोमीटर है। इस रूट पर चल रही बाकी ट्रेनें आठ से दस घंटे का समय लेती हैं और वहीं हमारी vande bharat एक्सप्रेस छः घंटे में इस दूरी को पूरा करेगी। यदि बात कर रहे हैं इस रूट के बारे में तो भागलपुर से ट्रेन निकलने निकलने के बाद दुमका, रामपुर हाट जंक्शन, वर्धमान होते हुए हावड़ा पहुंचेगी। सप्ताह में छः दिन इसका संचालन होगा और एक दिन मेंटेनेंस किया जाएगा। इस रूट पर भी आठ कोच की मिनी vande bharat एक्सप्रेस का संचालन किया जाएगा।
और इसे पूर्वी railway के मालदा डिवीज़न द्वारा संचालित किया जाएगा। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं तीसरी और vande bharat एक्सप्रेस के बारे में, जो चलेगी वंदे वाराणसी से झांसी के बीच। railway ने यात्रियों की मांग को देखते हुए इस रूट को vande bharat एक्सप्रेस चलाने का फैसला किया है। दस से बारह ट्रेनें इस रूट पर चलती हैं और जो पाँच सौ पचास किलोमीटर की दूरी तय करने में नौ घंटे से लेकर बारह घंटे का समय लेती हैं। अब इस रूट पर vande bharat एक्सप्रेस की सौगात मिलने वाली है और यह ट्रेन सात घंटे में अपनी यात्रा पूरा करेगी। बात करें इस रूट के बारे में तो ट्रेन वाराणसी से निकलकर जौनपुर, अयोध्या, लखनऊ और कानपुर होते हुए वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी पहुंचेगी। इस ट्रेन का भी संचालन सप्ताह में छः दिन किया जाएगा और एक दिन इसका मेंटेनेंस किया जाएगा। इस रूट पर भी आठ कोच की मिनी vande bharat एक्सप्रेस का संचालन किया जा सकता है और इसे उत्तर पूर्वी railway के वाराणसी डिवीज़न द्वारा संचालित किया जाएगा। जैसे ही इनमें से किसी भी ट्रेन की लॉन्चिंग की डेट से जुड़ी कोई खबर मिलती है तो मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आऊँगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।